हेलो फ्रेंड्स, मैं Sarika, welcome to my channel Sarika tutorials. मैं ला रही हूं आप लोगों के लिए biology के 500 ONELINER क्वेश्चन। अभी तक हमने किया है क्वेश्चन नंबर 270 तक और आज हम स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर 271 से। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 271, पौधों की पत्तियों द्वारा बनाए गए भोजन को पौधों के अन्य भागों में पहुंचाने का कार्य कौन करता है? लीव्स द्वारा जो भी फूड बनाए जाते हैं वो प्लांट्स के अदर पार्ट्स में किस तरह पहुंचते हैं? तो इसका आंसर है फ्लोएम। फ्लोएम के थ्रू प्लांट्स से जो भी फूड मटेरियल बनते हैं वो प्लांट के अनदर पार्ट में ट्रांसपोर्ट होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 272, पौधों में जल व खनिज लवणों का संवहन कौन करता है? मतलब प्लांट्स में जो भी वाटर और मिनरल्स होते हैं उसका ट्रांसपोर्टेशन किसके थ्रू होता है? तो इसका आंसर है जाइलम। जाइलम के थ्रू प्लांट्स में जो वाटर और मिनरल्स होते हैं उसका ट्रांसपोर्टेशन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 273, बायोडीजल बनाने में किस वनस्पति का उपयोग किया जाता है? Which plant is source of biodiesel? तो इसका आंसर है जेट्रोफा कर्कस। जेट्रोफा कर्कस ऐसा प्लांट है जो कि जिससे कि बायोडीजल बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 274, निम्न में से कौन सा बायोडीजल पौधा है? तो इसका आंसर है रतनजोत। रतनजोत जो है बायोडीजल पौधा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 275, बायोडीजल पौधा कौन सा कहलाता है? तो इसका आंसर है जेट्रोफा। जेट्रोफा बायोडीजल पौधा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 276, जैव ईंधन इथेनॉल किससे प्राप्त किया जा सकता है? बायोफ्यूल इथेनॉल किससे प्राप्त किया जाता है? तो इसका आंसर है sugar fermentation process. Sugar fermentation process के थ्रू बायोफ्यूल इथेनॉल पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 277, चिलगोजा निम्न में से किस एक प्रजाति के बीज से प्राप्त होता है? तो इसका आंसर है पाइन। चिलगोजा है वो कौन से प्रजाति के बीज से प्राप्त होता है? तो ये पाइन प्रजाति के बीज से प्राप्त होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 278, गन्ने में कौन सा रोग होता है? यानी कि शुगर केन में कौन सा डिजीज होता है? तो इसका आंसर है red rot disease. Sugar cane में रेड रॉट डिजीज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 279, मानव मूत्र का पीला रंग एक वर्णक के कारण होता है जिसे हम क्या कहते हैं? तो इसका आंसर है यूरोक्रोम। ह्यूमन यूरिन जो है उसका कलर येलो क्यों होता है? तो वो यूरोक्रोम के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 280, पेनिसिलिन के आविष्कारक कौन थे? तो इसका आंसर है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। पेनिसिलिन के डिस्कवरर कौन थे? Alexander Fleming. नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 281, पर्णहरित यानी कि chlorophyll में कौन सा तत्व पाया जाता है? तो इसका आंसर है मैग्नीशियम। chlorophyll यानी कि पर्णहरित में मैग्नीशियम तत्व पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 282, lithotripsy क्या है? lithotripsy से गुर्दे की पथरी किरणों द्वारा तोड़ना ही lithotripsy कहलाता है। मतलब जो किडनी में जो स्टोन हो जाते हैं उसे रेज के द्वारा ब्रेक करने को हम lithotripsy कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 283, lexicography का संबंध किससे है? lexicography का संबंध किससे है? शब्दकोश के संयोजन से। शब्दकोश के संयोजन से lexicography का संबंध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 284, प्राणियों में आहार, श्वसन और संश्लेषण तीन प्रमुख गुण हैं। तो इसका आंसर है मेटाबॉलिज्म यानी कि उपापचय। यहाँ मेटाबॉलिज्म से क्या मतलब है? Metabolism is the process by which body use to make and burn energy from food. Metabolism में क्या होता है कि ये एक ऐसा प्रोसेस है जिससे कि हमारा शरीर फूड से एनर्जी को बनाता है और फिर उसे बर्न करता है। तो इसके लिए हमारे बॉडी में क्या ज़रूरत है? डाइट यानी कि आहार, रेस्पिरेशन यानी कि श्वसन और सिंथेसिस यानी कि संश्लेषण, ये तीन गुण होने की ज़रूरत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 285, कोबाल्ट 60 आमतौर पर विकिरण चिकित्सा में प्रयुक्त होता है क्योंकि यह उत्सर्जित करता है। तो इसका आंसर है गामा रेज। यह कोबाल्ट 60 क्या उत्सर्जित करता है? गामा रेज को। यहाँ पर विकिरण से मतलब है रेडियोथेरापी।
Cobalt 60 has been used for radiotherapy cancer treatment. Cobalt 60 का यूज़ ज़्यादातर कैंसर ट्रीटमेंट के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 286, कृत्रिम रेशम का निम्नलिखित नाम भी है। कृत्रिम रेशम को हम और क्या कह सकते हैं? तो इसका आंसर है रेयोन, यानी कि आर्टिफिशियल रेशम को हम क्या कहते हैं? रेयोन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 287, रेशम, तंतु, रोम, वृक्ष, नख तथा नखर निर्मित होते हैं किससे? तो इसका आंसर है केराटिन से। केराटिन से रेशम, वृक्ष, नख, नखर निर्मित होते हैं। अब यहाँ पर केराटिन से रिलेटेड एक क्वेश्चन है, where is keratin found? तो keratin is type of protein which is found in epithelial cells which line outside and inside surface of the body. Keratin is the type of protein also which makes up your hair, skin and nails. तो केराटिन ट्रीटमेंट के लिए हम बहुत सारे प्रोडक्ट्स को भी यूज़ करते हैं। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 288, निम्नलिखित में से कौन सा पादप रेशा तने से प्राप्त होता है? तो निम्नलिखित में से कौन सा पादप रेशा तने से प्राप्त होता है? तो इसका आंसर है सनई। सनई एक ऐसा पादप यानी प्लांट है जो कि रेशा और तने से प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 289, निम्न में से कौन सा जीव अपनी त्वचा से सांस लेता है? मतलब ऐसा कौन सा एनिमल्स है जो कि रेस्पिरेशन अपने स्किन के थ्रू करता है? तो इसका आंसर है मेंढक यानी कि फ्रॉग। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 290, मेंढक के कायांतर में क्या छोटी हो जाती है? तो इसका आंसर है आंत यानी कि इंटेस्टाइन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 291, एक परजीवी पर दूसरे परजीवी के आश्रित रहने को क्या कहते हैं? यानी कि एक पैरासाइट जब दूसरे पैरासाइट्स पर डिपेंडेंट हो जाए तो उसे हम क्या कहते हैं? उपपरजीविता यानी कि पैरासाइटिज्म। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे अब तक के 291 ONELINER क्वेश्चन। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और हाँ, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें जिससे मेरे न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। Thank you.